हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूनिवर्सिटी स्टूडेंट प्रमोशन 2020 के बारे में कि आपको किस आधार पर प्रमोट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसे पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब बटन के पास वाला घंटा भी बजा दें, डाल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि जैसे ही कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि आपको किस आधार पर प्रमोशन मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, पिछली शाम रात से जब से मैंने एक वीडियो अपलोड किया है कि Kanpur University सहित जो समिति बनी थी, उत्तर प्रदेश ने यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम को रद्द कर दिया है और फाइनली स्टूडेंट को प्रमोट किया जाएगा। तो सबसे मेरे पास लगभग बहुत सारे कमेंट प्राप्त हो रहे हैं, आप कमेंट बॉक्स में भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा कमेंट प्राप्त हो रहे हैं कि सर आखिर में किस आधार पर प्रमोशन किया जाएगा, स्टूडेंट को किस आधार पर प्रमोट किया जाएगा, क्या ट्वेल्थ के आधार पर प्रमोट किया जाएगा, क्या इंटरनल बेसिस पर प्रमोट किया जाएगा, क्या लास्ट ईयर या प्रैक्टिकल के आधार पर, किस आधार पर प्रमोट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप पूरी बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर। तो फ्रेंड्स, आंतरिक मूल्यांकन की बात करें या प्रैक्टिकल की बात करें तो लगभग सेम, लगभग समान ही माना जाता है। इंटरनल बेसिस पर अगर जाने कि अगर प्रमोशन के इस टॉपिक पर, के इस टॉपिक को अगर सारे कॉलेज बाज को दे दिया जाए कि अपने स्टूडेंट को आप आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर अपने बेसिस पर प्रमोट कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स ये बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं, क्योंकि Kanpur University सहित सारी यूनिवर्सिटी में बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज हैं और इन प्राइवेट कॉलेज कॉलेजों में कैसी धन की उगाई होती है ये आप सभी स्टूडेंट भली भांति जानते होंगे। तो इस प्रकार जो इंटरनल बेसिस है कि कॉलेज के बेस पर कि कौन सा स्टूडेंट पढ़ने में होशियार है, कौन सा स्टूडेंट पढ़ने में कुछ कम है, उसके आधार पर उसको प्रमोशन दिया जाए तो ये गलत साबित होगा। तो ये बिल्कुल आप ध्यान रखें कि इंटरनल बेसिस पर, कॉलेज के बेस पर आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल के आधार पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी स्टूडेंट जानते हैं कि प्रैक्टिकल अगर आपका 50 नंबर का प्रैक्टिकल होता है, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट होते हैं उन्हें आराम में 40 से 45 के बीच में नंबर मिल जाते हैं। तो इस प्रकार अगर एक औसत देखा जाए तो आसानी से स्टूडेंट के 85% से लेकर 90% नंबर आएंगे। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं ये प्रैक्टिकल के बेसिस पर आपको प्रमोट नहीं कर सकते हैं यूनिवर्सिटी, क्योंकि आसानी से प्राइवेट कॉलेज भी होते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज भी होते हैं और सभी स्टूडेंट को लगभग 35-40 नंबर तो आसानी से प्रोवाइड कर ही देते हैं प्रैक्टिकल के थ्रू, तो ये आप ध्यान रखें कि प्रैक्टिकल के थ्रू आपको promotion नहीं मिलता है, मिल पाएगा। आप केवल दो ऑप्शन बचते हैं आप सभी स्टूडेंट के पास, चाहे वो फर्स्ट ईयर का हो, चाहे वो सेकेंड ईयर का हो, चाहे वो थर्ड ईयर का हो। फर्स्ट ईयर वाले के लिए बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि उन्हें ट्वेल्थ के आधार पर प्रमोट किया जाए। काफ़ी सारे स्टूडेंट यही कमेंट कर रहे थे कि सर हमें, हम पार्ट वन में पढ़ते हैं, बी ए पार्ट वन में पढ़ते हैं, बी कॉम पार्ट वन में पढ़ते हैं, बी एस सी पार्ट वन में पढ़ते हैं और हमें पिछले साल के आधार पर प्रमोट किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, जैसा आप सभी जानते हैं कि पिछला साल आपका ट्वेल्थ हुआ जाके, और आप ये भी जानते हैं कि ट्वेल्थ में आपके आसानी से सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट नंबर आ जाते हैं। तो आपको अगर पिछले साल के आधार पर प्रमोट किया जाएगा तो ये आपके नंबर बहुत हो जाएंगे, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किसके आधार पर आपको प्रमोट करना चाहिए। और अब अगर सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर जो एक ऑप्शन बचता है आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा, लास्ट ईयर बहुत अच्छा ऑप्शन बचता है कि आपको लास्ट ईयर के अनुसार प्रमोट किया जाए, जो कि स्टूडेंट पार्ट वन और part sorry part two and part third में पढ़ते हैं। लेकिन जो पार्ट सेकेंड में पढ़ते हैं उनके लिए तो ठीक है, चलो आपको फर्स्ट ईयर के आधार पर प्रमोट कर देना चाहिए। लेकिन जो थर्ड ईयर के स्टूडेंट है और जिनका प्रैक्टिक जिनके प्रैक्टिकल के नंबर पिछले साल उन्हें नहीं मिले थे, जैसा कि मान लीजिए कोई स्टूडेंट अगर बीएससी में पढ़ता है और बीएससी में उसका अगर सेकेंड ईयर में माना कि साठ परसेंट नंबर आया विदाउट प्रैक्टिकल नंबर, और थर्ड ईयर में वो, वो जानता है कि अगर प्रैक्टिकल केमिस्ट्री में प्रैक्टिकल होता है, फिजिक्स में भी प्रैक्टिकल होता है, अगर उसने मैथ केमिस्ट्री लिया या मैथ फिजिक्स लिया तो आसानी से उसे पचहत्तर में सत्तर नंबर या पैंसठ नंबर मिल जाते हैं, तो इसके आधार पर उसकी परसेंटेज में बढ़ोतरी हो जाती है। तो अब डिपेंड करता है कि अगर थर्ड ईयर के स्टूडेंट को लास्ट ईयर के आधार पर प्रमोट किया जाए, ये भी बात सही है कि थर्ड ईयर के स्टूडेंट को लास्ट ईयर के पिछले साल यानी सेकेंड ईयर के आधार पर प्रमोट कर दिया जाए, लेकिन स्टूडेंट अब ये भी मांग उठाएंगे कि हमारा सेकेंड ईयर में प्रैक्टिकल नहीं होता था, प्रैक्टिकल के नंबर हमारे मार्कशीट में नहीं जोड़ते थे, लेकिन थर्ड ईयर में प्रैक्टिकल हुआ है और प्रैक्टिकल के नंबर भी हमें चाहिए, तो एक प्रकार से स्टूडेंट उपद्रव मचा सकते हैं और इस प्रकार स्टूडेंट की मांग भी सही है। तो कायदे में मेरे हिसाब से, ये मेरी व्यक्तिगत राय है, अगर आप इससे सहमत हो तो कमेंट कर सकते हैं कि ये बात सही है कि गलत है। मेरे हिसाब से जो स्टूडेंट थर्ड ईयर में पढ़ता है और अगर सेकेंड ईयर में उसके प्रैक्टिकल के मार्क्स उसके मार्कशीट में नहीं जुड़े हैं और थर्ड ईयर में उसने प्रैक्टिकल का सब्जेक्ट लिया है, तो अगर लास्ट ईयर के अनुसार थर्ड ईयर को प्रमोट किया जा रहा है तो व्यक्तिगत रूप से मेरे अनुसार पिछले साल के नंबर जितने भी आपके साठ परसेंट नंबर हैं, पचपन परसेंट नंबर हैं, बासठ परसेंट नंबर, उतने नंबर प्लस अभी जो प्रैक्टिकल के मार्क्स मिले हैं वो भी उसमें ऐड होना चाहिए। हो, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स एक बात कंफर्म हो गई है कि सेकेंड ईयर के स्टूडेंट और थर्ड ईयर के स्टूडेंट, सेकेंड ईयर को पार्ट वन के अनुसार प्रमोट कर देना चाहिए और पार्ट थर्ड को पिछले साल के अनुसार नंबर और प्लस प्रैक्टिकल के नंबर जोड़ के उन्हें प्रमोट कर देना चाहिए। लेकिन अब बहुत बड़ा पेच फंसा है पार्ट वन के स्टूडेंट को, क्योंकि पार्ट वन के स्टूडेंट ये चाहते हैं कि हमें ट्वेल्थ के आधार पर प्रमोट, promotion मिलना चाहिए, हमें प्रमोट किया जाना चाहिए।
तो फ्रेंड, जो कमेटी बनी थी, चार सदस्यीय कमेटी, उन चारों सदस्यों ने promotion के विभिन्न विभिन्न आधार रखे हैं कि हमारे अनुसार इस प्रकार से स्टूडेंट को promotion कर, प्रमोट करना करना चाहिए। हमारे Kanpur University ने अलग अपना आधार रखा है कि इस आधार पर हम स्टूडेंट को प्रमोट करेंगे, और आगरा University ने अपना अलग आधार रखा है। तो इन चारों आधार पर शासन को तय करना है कि किसका आधार अच्छा है कि स्टूडेंट के साथ कोई भी धोखा ना हो और स्टूडेंट इस निर्णय से खुश हों। यह डिपेंड करता है शासन पर। तो फ्रेंड्स वेट करिएगा, निर्णय तो फाइनली हो चुका है, केवल इसकी औपचारिकता बाकी है जो कि दो तारीख को आपको फाइनल मिल जाएगा। केवल औपचारिकता बाकी है, डिसीजन कल ही आपको आ चुका है, जिसके रिगार्डिंग आपके पास वीडियो भी आ चुका है। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों वीडियो का लिंक आप सभी स्टूडेंट को मैंने प्रोवाइड कर रखे हैं। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आप किसके आधार पर प्रमोट होना चाहते हैं, लास्ट ईयर के आधार पर, इंटरनल के आधार पर, प्रैक्टिकल या ट्वेल्थ के आधार पर। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। तो फ्रेंड्स फाइनली ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। और बिल्कुल स्पष्ट है कि जब promotion के टर्म एंड कंडीशन आएंगे तो मेरे वीडियो के अनुसार ही उसमें बहुत मिलते जुलते आएंगे। Thanks for watching and subscribe my channel.